तो गाइज़ आज हम आ गए हैं एक और डिफरेंट टाइप ऑफ वीडियो के साथ। आज हमारे पास यहाँ पर एक स्मार्ट वॉच है जो कि हूबहू Samsung Galaxy Watch Ultra की तरह लगती है। आज इस वीडियो में हम इसकी Unboxing करेंगे और देखेंगे कि ये वॉच कैसी है, और तो और मैं अपना First Impressions भी दूंगा कि क्या आप ये वॉच खरीद सकते हो या नहीं, और तो और क्या प्राइस पॉइंट पे मिल रही है। एंड ये गाइस बहुत ही ज़बरदस्त वॉच है क्योंकि इसमें जो है रियल AMOLED display वगैरह दिया गया है। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस के साथ आता रहता हूँ। तो चलिए अभी जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये रही हमारी Galaxy Watch Ultra की कॉपी जो कि है Smartwatch Ultra। यहाँ पर मेरे पास गाइस इसका सिल्वर कलर का वर्जन है, दो कलर्स में अवेलेबल है ये, ब्लैक और सिल्वर। मैंने इसको cold fusion zone dot com से परचेज किया है। जेन्युइन वेबसाइट है, ट्रस्टेड स्टोर है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हो। कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है, बट गाइस फुल सीओडी नहीं होता है इनका भी, क्योंकि यार बहुत सारे कस्टमर जो है ऑर्डर करते हैं फिर रिजेक्ट कर देते हैं डिलीवरी के टाइम, इसीलिए इनका ये सिस्टम है कि दो सौ रुपये कुछ एडवांस लेते हैं वो, बट आराम से आप परचेस कर सकते हो। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप डेफिनेटली चेकआउट करना। बॉक्स को जल्दी से ओपन करते हैं। ओपन करते ही ये रही हमारी स्मार्ट वॉच। यहाँ पर ये सिल्वर कलर में है जैसे कि मैंने आपको बताया। इसके अंदर हमें एक और बॉक्स मिलता है और शायद से इस बॉक्स में हमें एक वायरलेस चार्जर और स्ट्रैप देखने को मिलेगा। देखते हैं क्या कुछ है। यहाँ पर हमें तीन चीज़ें देखने को मिलती है गाइज। एक जो है हमारा वायरलेस चार्जर और silicone strap, proper wireless charger है ये, विच इज़ गुड। और यहाँ पर एक हमें यूज़र मैनुअल भी दी गई है। ये रही हमारी वॉच और इस प्रोटेक्टिव फिल्म को मैं जल्दी से निकालता हूँ और वॉच को हम देखते हैं। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की है गाइस वॉच, क्योंकि यहाँ पर जो है ये पूरी मेटल की फिनिश में है। यहाँ पर कोई भी यार प्लास्टिक वगैरह यूज़ नहीं किया गया है डेफिनेटली, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पर जो है ये मेटल फिनिश में दी गई है। पीछे की साइड भी मैं आपको बता दूं पूरा सिरामिक फिनिश दिया गया है जो कि बहुत ही ज़्यादा premium लग रहा है। प्रॉपर वायरलेस चार्जिंग, सारे कुछ जो सेंसर्स हैं वो भी हैं, जैसे कि आप देख सकते हो सारे जो हार्ट रेट सेंसर वगैरह रहते हैं सब कुछ है। और यहाँ पर गाइस साइड में तीन बटन है, तीनों वर्किंग बटन्स हैं। और यहाँ पर एक क्राउन भी दिया गया है जिससे आप वॉलपेपर वगैरह चेंज कर सकते हो। ये रोटेटेबल नॉब है। और यहाँ पर डिस्प्ले पे एक और जो है फिल्म लगी है, इसको हम जल्दी से रिमूव करते हैं। वॉच को गाइस जल्दी से टर्न ऑन किया मैंने यहाँ पर, थोड़ा सा यार इसको चार्ज करना पड़ा मुझे। नीचे के बटन से ऑन होती है। और गाइस डिस्प्ले इसका बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है क्योंकि इसकी रेजोल्यूशन भी बहुत ही बढ़िया है। और तो और ये गाइस एक रियल AMOLED display है। और गाइस यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये जो नॉब है इससे आप वॉलपेपर वगैरह चेंज कर सकते हो। इसमें जो है Galaxy Watch Ultra के जो भी वॉलपेपर्स हैं वो सब अवेलेबल हैं। इंटरैक्टिव भी है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर। इसका नाइट मोड बहुत ही ज़बरदस्त है। मुझे सारे ही वॉलपेपर्स बहुत ही अच्छे लगे यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हो। कुछ कुछ इंटरैक्टिव हैं और कुछ इंटरैक्टिव नहीं है।
ये जो है गाइस बहुत ही स्मूथ है वॉच डेफिनेटली। यहाँ पर मुझे कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है और इसका डिस्प्ले बहुत ही ज़बरदस्त है। डिस्प्ले इसका मेन हाईलाइट हो गया यहाँ पर और जो है बॉडी भी इसकी बहुत ही premium है। ये देख सकते हो आप, इतने सारे मेन्यू स्टाइल्स भी अवेलेबल हैं यहाँ पर। डबल टैप करने से आपका जो है मेन्यू स्टाइल चेंज होगा। मेरा तो यार पर्सनल फेवरेट ये वाला ही है, जिसकी आप देख सकते हो। इसको आप स्मार्टफोन से कनेक्ट करके गाइस बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पर ये कैंपस के लिए कोलैबोरेट करने को बोल रहा है, कॉम्पस भी इसका बहुत ही ज़बरदस्त है। और गाइज यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बता दूँ, ये जो है यहाँ पर स्ट्रैप्स एकदम ओरिजिनल की तरह इसमें अटैच होते हैं। बस आपको ऐसे करना है और यहाँ पर ये अटैच हो जाएंगे। और गाइज ये बहुत ही टाइट बैठता है, ऐसा नहीं है कि ये गिर जाएगा या कुछ। बहुत ही ज़बरदस्त है यार ये तो, क्योंकि यार एकदम ओरिजिनल की तरह। यहाँ पर ए ओ डी भी गाइज यहाँ पर अवेलेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी आता है इसमें, दो टाइप का ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आता है, एक एनालॉग और एक जो है यहाँ पर डिजिटल भी आता है। और इसको आप हाथ पे पहनने से यार बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पर गाइज ये वॉच जो है बहुत ही Affordable Price में अवेलेबल है इनकी वेबसाइट पर। डेफिनेटली जल्दी से बाई कर लो अगर किसी को करना है तो, क्योंकि यार ऐसी चीज़ फिर से नहीं मिलने वाली, इतना तो मैं बता सकता हूँ। आज तक की मैं बोल सकता हूँ इतने प्राइस पॉइंट पे ये बहुत ही ज़बरदस्त स्मार्ट वॉच मैंने यूज़ की है। अराउंड 3500 रुपीज़ की है, अभी सेल हो रही है इनकी वेबसाइट पर। इस प्राइस पॉइंट पे I can say it is one of the best smart watches that I have ever use, क्योंकि इतने प्राइस पॉइंट पे इतनी premium वॉच तो यार शायद से ही कहीं मिलेगी, ब्रांड में वगैरह तो मिलना मुश्किल ही है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। तो गाइज़ आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।